कन्यादान जो शब्द है ये मध्यम पदलोपी तत्पुरुष समास है, मध्यम पदलोपी तत्पुरुष समास है। और ये कम से कम दस बार पिछले तीन साल में पूरे हिंदुस्तान में परीक्षाओं में पूछा जा सकता है, पूछा गया है, जा सकता क्या। कन्यादान जो है इसका विग्रह होता है जो है कन्या के पिता द्वारा, पिता द्वारा श्रेष्ठ वर को बुलाकर, श्रेष्ठ वर को बुलाकर विधि विधान पूर्वक दिया गया दान, विधि विधान पूर्वक दिया गया दान, ये होता है मध्यम पदलोपी। दुर्भाग्य से हमने इसमें कर दिया कन्या का दान। कन्या का दान किसी भी दृष्टि से नहीं हो सकता, क्योंकि कन्या दान की वस्तु नहीं है। जब हम दान देते हैं तो दान की वस्तु वापस नहीं आती, लेकिन कन्या क्या एक बार जाने के बाद में वापस नहीं आती? दूसरी बात, दान हम उसका करते हैं जिस पर हमारा अधिकार होता है। कन्या पर पिता का लालन पालन पोषण का अधिकार होता है। कन्या कोई वस्तु नहीं है जिसका दान दे दिया जाए, यह आपको ध्यान रखना है। इसलिए कन्या का दान हो ही नहीं सकता। यदि ये वाला नहीं आए तो फिर यहां पर आप ये कर सकते हो, कन्या के लिए दान। क्या कर सकते हो? कन्या के लिए दान। अर्थात ये दान जो दिया जा रहा है इसका प्रयोजन क्या है? कन्या के लिए है। बोलिए मेरे साथ, कन्या के लिए है। ये आपको ध्यान रखना है। मैं आप लोगों से प्रार्थना करता हूं कि कन्या का दान कहने की परंपरा बंद होनी चाहिए, हां या ना? कन्या का दान कैसे हो सकता है? दान दी हुई वस्तु क्या वापस लेते हैं? क्या वो हमारे घर आती है वापस? नहीं आती। तो कन्या का दान नहीं होगा, कन्या के लिए दान ये तो किया जा सकता है, बाकी इसका सही विग्रह होगा मध्यम पदलोपी, कन्या के पिता द्वारा श्रेष्ठ वर को बुलाकर विधि विधान पूर्वक दिया गया जो दान है वह कन्यादान होता है। यह परंपरा हमें देखनी चाहिए। दूसरी बात, संपूर्ण वैदिक साहित्य में, मैं पढ़ा लिखा व्यक्ति हूं इसलिए कह रहा हूं, संपूर्ण वैदिक साहित्य में कहीं भी कन्या का दान है ही नहीं, यह ध्यान रखो। यह हमने गलत परंपरा बना दी।